दोस्तों, तीन चोर में से एक चोर को अंधे आदमी ने मार दिया है और अब वो उसकी लाश को ठिकाने लगाने में लगा है। लेकिन बाकी के दो लोग अभी भी घर में छुपे होते हैं और अपनी जान बचाने के लिए इस घर से बाहर निकलने का रास्ता देखते हैं। अंधे आदमी को पता चल जाता है कि यहाँ पर और भी चोर हैं, जिन्होंने इसके लाखों रुपए भी चुरा लिए हैं। ये दोनों चोर अपनी जान बचाने के लिए बेसमेंट में चले जाते हैं, लेकिन वहाँ पर इन्हें ये दिखता है कि एक लड़की को बेसमेंट में कैद कर रखा है और इस लड़की को अंधे व्यक्ति ने कई सालों से कैद कर रखा है, क्योंकि इसी लड़की ने अंधे आदमी की बेटी को मारा था, जिसका बदला अब वो उससे ले रहा होता है। फिर ये चोर जल्दी से लड़की को खोलते हैं और इसे अपने साथ ले जाते हैं, लेकिन बेसमेंट का गेट खोलते ही सामने अंधा आदमी गोली चलाते हुए आता है। गोली लगते ही लड़की मर जाती है, जिससे अंधा आदमी काफ़ी दुखी होकर रोता है और इस चीज़ से वो अब काफ़ी गुस्से में होता है और इनका यहाँ से जाने का एकलौता रास्ता भी बंद कर देता है और साथ ही घर की लाइट भी बंद कर देता है, जिससे चोरों को कुछ भी दिखाई देता नहीं है। पर यह प्रॉब्लम अंधे आदमी की होती नहीं है, वो इस घर का हर एक कोना जानता है और चोरों का शिकार करने लगता है।